अमेरिका के न्यूयॉर्क टाइम्स न्यूज़पेपर के द्वारा किए गए एक सर्वे के अनुसार 1986 तक अमेरिका के ज्यादातर मेडिकल प्रोफेशनल्स ये मानते थे कि नवजात बच्चों यानी कि इन्फेंट्स को दर्द नहीं होता है और इसीलिए वो उनकी ओपन हार्ट surgery करते समय उन्हें Anesthesia भी नहीं दिया करते थे। Now can you imagine कि उस समय उन बच्चों का क्या होता होगा। कई बार तो उनकी जान भी चली जाती थी, लेकिन इसे दर्द का नहीं बल्कि ऑपरेशन का अंजाम माना जाता था। वैसे आप इसके बारे में क्या सोचते हैं, हमें नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना।